Class 2. Today is a lovely day. Myself Ankita Singh Rajput, your Hindi teacher from Radiant Public School Buxar. During coronavirus lockdown in Bihar, our school started online classes on YouTube. So I am representing online classes on YouTube for class 2 subject Hindi grammar. विषय है आपका हिंदी व्याकरण कक्षा दो के लिए। तो चलिए हमसे शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, मैंने प्रीवियस वीडियोस में पार्ट चार आपको पढ़ा दिया था संज्ञा। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। और मैंने प्रश्नों का उत्तर व्हाट्सएप पर सेंड कर दिया है क्लास टू में, तो आप लोग देखकर लिखे भी होंगे, लेकिन बहुत सारे बच्चे अभी तक व्हाट्सएप पे शायद जुड़े नहीं हैं, तो उनके लिए मैं फिर से ये प्रश्नों का उत्तर बता रही हूँ और आप लोग फेयर कॉपी में लिख लीजिएगा और याद करना भी है आपको। पाठ चार, विषय हिंदी व्याकरण संज्ञा। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न का संज्ञा की परिभाषा बताइए। उत्तर, किसी वस्तु, व्यक्ति, जीव, जंतु, स्थान अथवा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। प्रश्न ख, संज्ञा के भेदों के बारे में बताइए। उत्तर, संज्ञा के तीन भेद होते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा पहला जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा है, दूसरा जातिवाचक संज्ञा और तीसरा भाववाचक संज्ञा। प्रश्न ग, व्यक्तिवाचक संज्ञा की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। जिस शब्द से, उत्तर है, जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण, रामायण, श्रीमती इंदिरा गांधी, गंगा, कुतुब मीनार आदि। प्रश्न घ, भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं? उदाहरण सहित बताइए। उत्तर, जिस शब्द से किसी प्राणी या वस्तु के भाव, दशा अथवा स्थिति का बोध हो उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण, ईमानदारी, प्रसन्नता, गरीबी आदि। और प्रश्न अंग, अंतिम प्रश्न, जातिवाचक संज्ञा के बारे में आप क्या जानते हैं बताइए। तो उत्तर, जिस शब्द से उसकी संपूर्ण जाति का बोध हो उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। स्टूडेंट्स, आज मैं आपको पाठ पाँच भी पढ़ाऊंगी, तो चलिए शुरू करते हैं। पाठ पाँच, सर्वनाम। भाषा सुंदर होनी चाहिए, यही उसका गुण है। क्या कि भाषा सुंदर होनी चाहिए, यही उसका क्या है, गुण है। दिए गए वाक्यों को ध्यान से पढ़िए और समझिए। जो वाक्य दिए गए हैं इनको ध्यान से पढ़िए और समझिए। मोहन एक विद्यार्थी है। मोहन सुबह जल्दी उठता है। मोहन प्रतिदिन स्कूल जाता है। मोहन के कई मित्र हैं। मोहन को वे बहुत प्यार करते हैं। उपर्युक्त वाक्यों में मोहन शब्द को बार बार दोहराया गया है। ऊपर जो दिए गए वाक्य हैं इसमें मोहन शब्द को बार बार लाया गया है, यानी कि बार बार दोहराया गया है। इन वाक्यों को यदि इस प्रकार लिखे तो अधिक अच्छा लगेगा। अगर इस वाक्यों को, इन वाक्यों को अगर इन प्रकार लिखेंगे, इस प्रकार लिखेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो कैसे लिखेंगे तो अच्छा लगेगा, तो चलिए पढ़ते हैं। मोहन एक विद्यार्थी है, वह सुबह जल्दी उठता है।
वह प्रतिदिन स्कूल जाता है, उसके कई मित्र हैं, उसको वे बहुत प्यार करते हैं। मोहन संज्ञा शब्द है। मोहन यहाँ क्या है? तो संज्ञा शब्द है। मोहन के स्थान पर रंगीन छपे शब्दों, वह, उसके, उसको शब्दों का प्रयोग उचित है। मोहन के जो स्थान पर रंगीन जो छपे शब्द हैं, जैसे कि वह, उसके और उसको शब्दों का प्रयोग उचित है, जिससे वाक्य पढ़ने व सुनने में अधिक अच्छे लग रहे हैं। जिससे क्या हो रहे हैं, वाक्य जब हम पढ़ रहे हैं या सुन भी रहे हैं तो वाक्य कैसे लग रहे हैं, बहुत अधिक अच्छे लग रहे हैं। वे शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं सर्वनाम कहलाते हैं। वे शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किया तो वो क्या कहलाते हैं, तो सर्वनाम कहलाते हैं। विशेष बात करने वाला अपने लिए मैं और हम शब्द का शब्द प्रयोग करता है। जो बात करता है, जो बात करने वाला है, वो अपने लिए क्या प्रयोग करता है, तो मैं और हम शब्द प्रयोग करता है। जिससे बात की जाती है और हम जैसे जिससे बात कर रहे हैं उसके लिए तू, तुम, आप, तुम्हारा आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, जिससे बात की जाती है उसके लिए। जिसके बारे में बात जाती है उसके लिए वह, वे, उनका, उनकी आदि शब्दों का प्रयोग करते हैं। और जिसके बारे में बात जाती है ऐसे वह, उनका, उनकी, उसके लिए इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। छोटे के लिए तू और तुम, छोटे लोगों के लिए तू और तुम का, छोटे जो हैं आपसे जो छोटे हैं उनके लिए से बच्चा कोई है तो उनके लिए आप तू और तुम आप प्रयोग करिएगा। लेकिन जो आपसे बड़े हैं, ठीक है, उनके लिए तू या तुम नहीं यूज करते हैं, तू या तुम का प्रयोग नहीं करते हैं, उनके लिए आप का प्रयोग करते हैं। सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के प्रमुख छह भेद होते हैं। पहला पुरुषवाचक सर्वनाम, ये प्रमुख है, इनमें कौन कौन आता है, तो क्या क्या आता है, तो मैं, हम, तुम, वह, वे, आप। दूसरा निश्चयवाचक सर्वनाम, ये प्रमुख है यह, ये, वह, वे। तीसरा अनिश्चयवाचक सर्वनाम, ये प्रमुख है कोई, कुछ आदि। चौथा संबंधवाचक सर्वनाम, ये प्रमुख है जो, जैसा, वैसा आदि। Turn to the next page. पांचवा प्रश्नवाचक सर्वनाम, ये प्रमुख है कौन, क्या, किसे, किसको आदि। छठा निजवाचक सर्वनाम, ये प्रमुख है आप, स्वयं, अपने आप आदि। सर्वनामों का प्रयोग निम्नलिखित स्थितियों में किया जाता है। पहला, बोलने वाले, सुनने वाले एवं अन्य व्यक्ति के लिए, जैसे बोलने वाले, सुनने वाले और दूसरे व्यक्ति के लिए, जैसे मैं पढ़ रहा हूँ, तुम क्या कर रहे हो, वह स्कूल जा रही है। ठीक है। दूसरा, किसी निश्चित वस्तु के लिए, जैसे मुझे यह फ्रॉक चाहिए, यह मेरा घर है, उसका निश्चित है कि वह मुझे यह फ्रॉक चाहिए, यह मेरा ही घर है, तो ठीक है, यह निश्चित के लिए। तीसरा, किसी अनिश्चित वस्तु के लिए, जैसे दाल में कुछ गिर गया है, जिसके बारे में आपको पता नहीं है, अनिश्चित है वो, दाल में कुछ गिर गया है, कोई आया है, आपको पता नहीं है कौन आया है, लेकिन आप बोल रहे कोई आया है, अनिश्चित है। चौथा, प्रश्न करने के लिए, जैसे फरहान कब आया, दुकान से क्या लाना है। पांचवा, दो वाक्यों का संबंध जोड़ने के लिए, जैसे जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसकी लाठी उसी की भैंस, जैसी करनी वैसी भरनी।
छठा, स्वयं कर्ता के लिए, जैसे वे स्वयं समझदार हैं, वे तो स्वयं समझदार हैं, तुम अपने आप आ जाना। क्रिया का रूप परिवर्तन, लिंग के कारण सर्वनाम का रूप नहीं बदलता। लिंग के कारण सर्वनाम का जो रूप है वो बदलता नहीं है, क्रिया का रूप बदलता है। जैसे तुम क्या कर रही हो, पहला में है और दूसरा में मैं पढ़ रही हूँ, ये दोनों स्त्रीलिंग है। यहाँ पे लिखा है स्त्रीलिंग के लिए प्रयोग हो रहा है कि जैसे तुम क्या कर रही हो, तो कोई लड़की के बात बोल रहे हैं तो कि तुम क्या कर रही हो, लड़का तो यहाँ पे है नहीं, पुल्लिंग तो है नहीं, स्त्रीलिंग है। और इसमें देखिए तुम क्या कर रहे हो, दूसरा मैं पढ़ रहा हूँ, पुल्लिंग होने से क्रिया का रूप बदला है। अब यहाँ पे पुल्लिंग होने से क्रिया का रूप क्या हो गया, बदल गया है। तो आप एक ही बात जान लीजिए, लिंग के कारण सर्वनाम का रूप नहीं बदलता। किसके कारण बदलता है, तो क्रिया के कारण रूप बदल जा, बदलता है या बदला जाता है। क्रिया का रूप क्या होता है, तो बदल जाता है, बदलता है। वचन के कारण सर्वनाम के रूप बदलते हैं और वचन के कारण भी सर्वनाम के रूप क्या होते हैं, तो बदलते हैं। जैसे पहला, मैं फुटबॉल खेलता हूँ, एक वचन, लेकिन दूसरा में देखिए हम फुटबॉल खेलते हैं, बहुवचन होने से सर्वनाम व क्रिया के रूप बदले हैं। अब जब बहुवचन हो गया तो यहाँ पे सर्वनाम व क्रिया के रूप क्या हो गए हैं, बदल गए हैं। कुछ अन्य सर्वनामों के बहुवचन इस प्रकार हैं। एक वचन से मुझे, बहुवचन हमें, एक वचन मेरा, बहुवचन हमारा, एक वचन तू, बहुवचन तुम, एक वचन तुझे, बहुवचन तुम्हें, एक वचन वह, बहुवचन वे, एक वचन उसका, बहुवचन उनका, एक वचन यह, बहुवचन ये, एक वचन इसका, बहुवचन इनका। तो ये कुछ अन्य सर्वनामों के बहुवचन हैं जिसे मैंने आपको पढ़ा दिया है। और कहीं भी आपको प्रॉब्लम हो, कहीं भी इस पाठ में आप लोग व्हाट्सएप पर पूछ सकते हो और अच्छा से आप लोग ध्यान से सुनिएगा इस पाठ को। So thank you my students watching my Hindi grammar videos and also have a nice day.